नमस्कार, मैं रवि एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel science Guru Ravi में। गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Veins अर्थात शिराओं के बारे में। अब गाइज, सबसे पहले हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि भैया ये शिराएं, ये Veins होती क्या है? तो गाइज मैं आपको बता दूं, ये एक प्रकार की नस है और बेटा इन नसों में अशुद्ध रक्त का परिवहन होता है। अब बात आती है कि ये अशुद्ध रक्त क्या होता है, तो बेटा ऐसा रक्त जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो, ऐसे रक्त को कहा जाता है बेटा इम्प्योर ब्लड अर्थात अशुद्ध रक्त। तो जो शिराएं होती है बेटा, इनमें अशुद्ध रक्त का परिवहन होता है। अब बात आती है कि भैया ये शिराएं करती क्या है, तो मैं आपको बता दूं, हमारे शरीर के अलग-अलग ऑर्गन से भैया इस अशुद्ध रक्त को हमारे हृदय तक पहुंचाती है। आइए डिटेल में जानते हैं साथियों, बहुत सारी शिराओं के नाम भी मैं आपको बताने वाला हूं जो अशुद्ध रक्त को हमारे हृदय तक पहुंचाती है, और भी Blood Vessels के बारे में भी जानेंगे। और गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर लेना, क्योंकि भैया मैंने कल की वीडियो में Artery यानी कि धमनी के बारे में फुल डिटेल में समझाया है। चलिए फिर साथियों, देरी किस बात की, आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। हेडिंग लगा लीजिए Veins. हेडिंग क्या लगाओगे बेटा? Veins अर्थात शिराएं। देखिए बेटा, मैंने कहा कि शिराएं क्या है, एक प्रकार की नस होती है। और गाइज नस ना कह करके हम इसके लिए शब्द यूज में लेते हैं Blood Vessels यानी कि रुधिर वाहिका। तो Veins क्या है बेटा, एक प्रकार की Blood Vessels है, Blood Vessels है, अर्थात हिंदी में कहा जाता है बेटा Blood Vessels को रुधिर वाहिका। अब हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि रुधिर वाहिका क्या है, तो बेटा हमारे शरीर में जो नसों का जाल होता है, हमारे शरीर में जो नसों का जाल होता है, इस नसों के जा, जाल को ही बेटा क्या कहा जाता है, Blood Vessels कहा जाता है, जिनमें होकर के बेटा हमारा ब्लड हमारे पूरे शरीर में घूमता रहता है। तो या तो आप उन्हें कह दीजिए आम भाषा में नस, या फिर आप कह सकते हो Blood Vessels. वो नसों का जाल ही बेटा हमारे शरीर में क्या कहलाता है, Blood Vessels कहलाता है, रुधिर वाहिका कहा जाता है। लेकिन अगर आप किताब के अनुसार परिभाषा लिखोगे कि Blood Vessels यानी कि रुधिर वाहिका क्या है, तो ऐसी वाहिका जो अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक लाती है और यह हृदय से शुद्ध रक्त को वापस आपके शरीर के अंगों तक पहुंचाती है, वो क्या है बेटा, वो Blood Vessels है।
आप शरीर में कहीं भी टच करके देखोगे बेटा ब्लड निकलेगा। ब्लड किस में होता है भैया? इन blood vessels में होता है। Blood vessels, मैंने कहा कि हमारे शरीर में जो नसों का जाल होता है बेटा वही blood vessels है। कुछ इस तरीके से छोटी छोटी डक्ट होती है बेटा जिनमें ब्लड पैक होकर के घूमता रहता है। तो मैं लिख देता हूं किताब में बेटा Blood Vessels की परिभाषा क्या है। ऐसी वाहिकाएं, ऐसी वाहिका, ऐसी वाहिकाएं जो अशुद्ध रक्त को, ध्यान से समझना बेटा, जो अशुद्ध रक्त को हृदय तक लाती है, हृदय तक लाती है तथा हृदय से शुद्ध रक्त को शरीर के अंगों तक पहुंचाती है, शरीर के अंगों तक पहुंचाती है। वो क्या है बेटा? वो है भैया हमारी रुधिर वाहिका, या आप कह सकते हो Blood Vessels, और आम भाषा में आप कह सकते हो बेटा नसों का जाल। दिखाई नहीं दे रहा आपको, थोड़ा सा मैं कैमरा इधर कर देता हूँ। तो आम भाषा में क्या, क्या कहा जाता है बेटा? रुधिर वाहिका को नसों का जाल कहा जाता है। अब बेटा ये जो Blood Vessels होती है ये तीन प्रकार की होती है। आपकी जो Blood Vessels है, जो रुधिर वाहिका है बेटा, ये तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है बेटा? तीन प्रकार की, जिनमें से नंबर एक पर आता है बेटा Artery, जिसके बारे में बेटा कल हमने पढ़ा था, धमनी के बारे में फुल डिटेल में जाना था। नंबर दो पर आता है भैया Veins, शिराएं, और नंबर तीन पर आता है बेटा Capillaries, केशिका। ये तीन प्रकार की होती है बेटा आपके शरीर में नस, या मैं कह सकता हूँ Blood Vessels. बेटा जो धमनी होती है, जो Artery होती है, ये प्योर ब्लड का परिवहन करती है। प्योर ब्लड को हिंदी में कहा जाता है बेटा शुद्ध रक्त। ये ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक होती है और बेटा कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम होती है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम होती है।
और जो Veins होती है, जो शिराएं होती है, ये इम्प्योर ब्लड का परिवहन करती है, इम्प्योर ब्लड का परिवहन करती है, यानी कि अशुद्ध रक्त का परिवहन करती है। अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो और बेटा ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो, ये होता है बेटा अशुद्ध रक्त। तो कंफ्यूज नहीं होना है। शुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम हो, और अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक होती है और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम होती है। और जो Capillaries होती है बेटा, ये एक धमनी को एक सिरे से जोड़ती है और इसमें बेटा प्योर ब्लड भी बहता है और बेटा इम्प्योर ब्लड भी बहता है। या आप कह सकते हो कि भैया जो मिक्स ब्लड होता है वो बहता है, जिसमें शुद्ध रक्त भी आ गया और अशुद्ध रक्त भी आ गया। अब याद रखना बेटा, जो Artery होती है, जो धमनी होती है, ये हृदय से शुद्ध रक्त को आपके शरीर के अंगों तक पहुंचाती है। लेकिन बेटा आज हम पढ़ने वाले हैं Veins शिराओं के बारे में। इस शिराएं क्या करती है बेटा, आपके शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक पहुंचाती है। हमारे शरीर में तो बहुत सारे अंग हैं, इसलिए बेटा बहुत सारी धम और शिराएं होती है जो अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक लाने में सहायता करती है। तो आज हम उन शिराओं के नाम भी जानने वाले हैं जो महत्वपूर्ण है, आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है। उन शिराओं के नाम आज की इस वीडियो में मैं आपको क्लियर अच्छे से बताने वाला हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट है वो इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। कल की वीडियो में बेटा मैंने Artery धमनी के बारे में अच्छे से पढ़ाया है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो अब बात आती है भैया Veins की, यानी कि शिराओं की। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो पॉइंट लिखूंगा बेटा वो यही लिखूंगा कि भैया जो शिराएं होती है इनमें अशुद्ध रक्त का परिवहन होता है, इनमें अशुद्ध रक्त का परिवहन होता है। यानी कि बेटा ये ऐसी नस होती है जिसमें अशुद्ध रक्त, यानी कि ऐसा रक्त जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो, ऐसा खून बहता है बेटा, यानी कि अशुद्ध रक्त, इम्प्योर ब्लड बहता है। ये ऐसी नस होती है बेटा जिसमें बेटा अशुद्ध रक्त बहता है और इम्प्योर ब्लड बहता है। अब ये इम्प्योर ब्लड क्या है, तो मैंने आपको कल भी बताया था, अभी थोड़ी देर पहले भी बताया है। ऐसा ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बेटा अधिक हो और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो, वो होता है इम्प्योर ब्लड। तो ये ऐसी नस होती है बेटा जिनमें भैया इम्प्योर ब्लड बहता है, ऐसा ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो।
तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि भैया जो धमनी होती है उनमें किस प्रकार का ब्लड बहता है, तो बेटा उसमें शुद्ध रक्त बहता है, प्योर ब्लड बहता है, ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम हो। लेकिन जो Veins होती है, जो शिराएं होती है बेटा, उनमें इम्प्योर ब्लड बहता है, ऐसा ब्लड जिसमें कार्बन डाइ जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम हो। तो यहाँ तक की बात क्लियर है? ओके। जैसा कि मैंने आपको बताया था बेटा कल की जो धमनी होती है उसका रंग लाल होता है, तो भैया Veins का रंग कैसा होता है? तो मैं आपको बता दूं बेटा, इसका रंग होता है नीला। कैसा होता है बेटा? नीला। लेकिन बाहर से देखने पर जब हम बेटा इन बेस इन Veins को, इन शिराओं को बाहर से देखते हैं, बाहर से देखने पर तो बेटा हमें हरे रंग की दिखाई देती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है बेटा क्योंकि जो ब्लड होता है उसमें प्लाज्मा होता है, और प्लाज्मा होता है वो पीला रंग का होता है। और आपको पता है जब किसी इंसान की मृत्यु होती है तो उसके शरीर में ऑक्सीजन गैस रहती नहीं है, या फिर ऑक्सीजन कहने का मतलब अगर शरीर में ऑक्सीजन की कमी होती है तो बॉडी नीली पड़ जाती है। या आप कह सकते हो जब किसी इंसान की मृत्यु होती है तो उसका शरीर नीला हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि उसके शरीर में ऑक्सीजन जो होता है बेटा वो उसका लेवल कम हो जाता है। तो यहाँ पर जिस डक्ट में बेटा इम्प्योर ब्लड बह रहा है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक और ऑक्सीजन गैस की मात्रा कम है, इसलिए बेटा ये बाहर से तो नीली दिखाई देती है, सॉरी अंदर से तो नीली दिखाई देती है। कौन? ये Veins शिराएं। लेकिन जो ब्लड होता है बेटा उसमें प्लाज्मा होता है। क्या होता है? प्लाज्मा। और प्लाज्मा का रंग होता है बेटा पीला। तो जब पीला और बेटा ये जो नीला रंग होता है ये मिलता है तो भैया हमें हरा रंग दिखाई देता है। इसलिए कभी ध्यान से देखना, अपने हाथों में जो बाहर नस दिखाई देती है ये शिराएं होती है, ये बेटा शिराएं होती है, ये वेन होती है, ये Veins होती है। तो इनका रंग आपको कभी-कभी हरा दिखाई देता है, वो यही रीजन है बेटा। और एक बात का और ध्यान रखना, जब भी किसी इंसान से ब्लड निकाला जाता है तो भैया जो Artery होती है, जो धमनी होती है, उनसे नहीं निकाला जाता है, इन शिराओं से ही निकाला जाता है, क्योंकि इनमें जो रक्त होता है वो अशुद्ध रक्त होता है। अगर बेटा प्योर ब्लड हम किसी इंसान से निकालेंगे, ऐसा रक्त जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो, अगर हम प्योर ब्लड किसी इंसान से निकालेंगे तो बेटा उसके शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी बेटा तो उसको चक्कर आने लग जाएंगे, वो बीमार हो सकता है, ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो सकती है। इसलिए बेटा जब भी ब्लड निकाला जाता है तो इन शिराओं से ही निकाला जाता है। तो ये नॉर्मली हमारे दैनिक जीवन में काम आने वाली बातें थी जो मैंने बेटा आपको बता दी। याद रखना बेटा, ये जो शिराएं होती है ये क्या करती है, मैं लिख देता हूँ नोट लगाकर, इंपॉर्टेंट है ये बातें, समझने वाली बात है कि हमारे शरीर के अंगों से, हमारे शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त को अशुद्ध रक्त को हृदय तक पहुंचाती है। कौन बेटा? Veins, शिराएं। हमारे शरीर से अशुद्ध रक्त को हृदय तक पहुंचाने का कार्य कौन करती है? शिराएं। लेकिन बेटा हृदय से शुद्ध रक्त को आपके शरीर के अंगों तक पहुंचाने का कार्य कौन करती है? आपकी धमनी, आपकी Artery. और एक धमनी को एक शिरा से जोड़ने का कार्य कौन करती है? Capillaries यानी कि केशिका। इतनी बातें क्लियर है? ओके, तो आशा करता हूं ये सारी कहानी आपको बिल्कुल आसान भाषा में कोई भी परेशानी नहीं आई होगी, समझ में आ गई होगी। तो मिटा दो बेटा। ओके, अब हम बहुत अच्छी अच्छी बात सीखने वाले हैं, मैं इनको मिटा देता हूं। देखिए बेटा, अब यहां से आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछा जाता है उनके बारे में अब बात करेंगे। तो बेटा पहला जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि भैया सबसे बड़ा सिरा कौन सा है? भाई सबसे बड़ा सिरा, या फिर मैं कह सकता हूं सबसे बड़ा महासिरा कौन सा है? तो आप बता सकते हो ना? अगर बेटा आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। देखिए बेटा, सबसे बड़ा सिरा, सबसे बड़ा सिरा बेटा जो सबसे बड़ा सिरा होता है वो होता है भैया वेना कावा। ये शरीर के विभिन्न अंगों से बेटा अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक यानी कि हृदय के दायां आलिंद वाले भाग तक पहुंचाता है। ध्यान से समझना मैंने क्या कहा कि हमारे शरीर के विभिन्न अंगों से अशुद्ध रक्त को लेकर के आता है और इस अशुद्ध रक्त को हृदय के दायां आलिंद तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है? सबसे बड़ा सिरा वेना कावा। बेटा ये दो प्रकार का होता है, एक होता है सुपीरियर वेना कावा और एक होता है बेटा इंफीरियर वेना कावा। जो सुपीरियर वेना कावा होता है बेटा ये छोटा होता है और जो इंफीरियर वेना कावा होता है बेटा ये बड़ा होता है। अब ये जो सुपीरियर वेना कावा होता है बेटा ये सीने से ऊपर के जो ऑर्गन है, सीने से ऊपर के जो ऑर्गन है बेटा वहां से अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक लेकर आता है। मैंने क्या कहा, ये जो सुपीरियर वेना कावा होता है ये बेटा ये हृदय से, सॉरी, सीने से ऊपर के जो ऑर्गन होते हैं बेटा, उनसे अशुद्ध रक्त को आपके हृदय के दायां आलिंद भाग तक लेकर के आता है। जैसे कि मान लीजिए मैं एक डायग्राम बनाता हूँ रफली, हृदय का आकार बंद मुट्ठी के समान होता है। नॉर्मली मैंने ये डायग्राम बनाया, अच्छे से बना देता हूँ थोड़ा ताकि आपको समझ में आ सके। रफली डायग्राम बनाऊंगा बेटा, जज मत करना। जैसे कि ये हृदय है और ये इसके चार चैम्बर हो गए, तो ये आपको पता है ये दायां आलिंद है। ये क्या है बेटा, ये दायां आलिंद है। अब इस दायां आलिंद में बेटा ये जो वेना कावा होता है, एक तो लगा होता है ऊपर की ओर, एक लगा होता है नीचे की ओर। तो जो ऊपर की ओर लगा होता है ये होता है बेटा सुपीरियर वेना कावा, और नीचे वाला होता है वो होता है इंफीरियर वेना कावा। तो जो सुपीरियर वेना कावा होता है बेटा ये छोटा होता है, ये सुपीरियर वेना कावा छोटा होता है और ये सीने से ऊपर के जो ऑर्गन है बेटा वहां से अशुद्ध रक्त को आपके हृदय के दायां आलिंद तक लेकर के आता है। और जो इंफीरियर वेना कावा होता है ये बड़ा होता है और ये सीने से नीचे के जितने भी ऑर्गन है उनके पास से बेटा अशुद्ध रक्त को लेकर के आता है और इस अशुद्ध रक्त को बेटा कहाँ ला करके छोड़ता है, दायां आलिंद तक। तो ये कहानी समझ में आ गई, ओके। ये है बेटा सबसे बड़ा शिरा वेना कावा, और यहाँ से बेटा आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, या फिर पटवार, पुलिस, कोई सी भी एग्जाम हो बेटा, सभी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे एनडीए, पीसीएस, नीट वगैरह पूछा जाएगा, तो बेटा यहाँ से ही पूछा जाएगा शिराओं से, क्योंकि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, अक्सर पहले भी पूछी गई है और आगे भी पूछी जाने की संभावना है। मैंने कहा बेटा कि जो शिराएं होती है ये भैया अशुद्ध रक्त का परिवहन करती है और हमारे शरीर के विभिन्न अंगों से अशुद्ध रक्त को बेटा हमारे हृदय तक लेकर आती है। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। लेकिन कहते हैं ना कि हर चीज़ में कुछ न कुछ अपवाद होता है बेटा, इसी में भी एक अपवाद है और उस अपवाद का नाम है पल्मोनरी Veins, यानी कि फेफड़ों का शिरा। अब बेटा ये जो फेफड़ों का शिरा होता है इसमें प्योर ब्लड बहता है, इसमें प्योर ब्लड बहता है, यानी कि शुद्ध रक्त बहता है। अब आप सभी को पता है बेटा कि प्योर ब्लड क्या होता है, तो ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो और बेटा कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा कम हो, वो होता है बेटा प्योर ब्लड। अब प्योर ब्लड ये अपवाद है बेटा पल्मोनरी शिरा, फेफड़ों का शिरा जिसमें शुद्ध रक्त बहता है, ठीक है। अब बात आती है कि ये कहाँ से लेकर के खा तक पहुंचाता है इस शुद्ध रक्त को। तो गाइज मैं आपको बता दूं, जो लंग्स होते हैं, जो फेफड़े होते हैं, इन फेफड़ों से ये प्योर ब्लड को जो हृदय का जो बायां आलिंद वाला भाग होता है इसके बीच में लगा हुआ होता है। कौन? ये बेटा फेफड़ों का सिरा यहाँ लगा हुआ होता है बीच में, लंग्स और बायां आलिंद के बीच में। और बेटा लंग्स से जो प्योर ब्लड होता है उसको बायां आलिंद तक ले जाने का कार्य करता है कौन? ये पल्मोनरी Veins, फेफड़ों का सिरा। इतनी बात क्लियर है। अगर आपको डिटेल में समझना है, डायग्राम की सहायता से समझना है, तो बेटा मैंने HumanCirculatorySystem वाला चैप्टर करवा रखा है, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर चेकआउट कर लेना। वैसे कल की वीडियो भी आप देख सकते हो, क्योंकि वहाँ पर भी मैंने बेटा ये पल्मोनरी, ये पल्मोनरी Veins है, फेफड़ों का जो सिरा है बेटा, इसके बारे में डायग्राम की सहायता से भी बताया है। तो Artery वाला कम से कम मैंने लगभग 45 मिनट में, अ, लेक्चर पूरा किया था, बहुत अच्छी जानकारी दी थी बेटा, तो वहाँ से देख सकते हो, क्योंकि वहाँ से आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिलेगी, अगर आपने पढ़ रखी है फिर भी कुछ न कुछ नया सीखने को मिलेगा और बिल्कुल आसान भाषा में आप अच्छे से समझ सकते हो उस चीज़ों को। तो इतनी बातें क्लियर हुई, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा, आगे चलते हैं। ले लिया स्क्रीनशॉट, ओके, चले भैया आगे, ओके, मिटा देता हूँ। और अच्छी अच्छी बातें हैं बेटा, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका भी ध्यान रखना आपको। अब कुछ ऐसे शिराओं के नाम जानते हैं बेटा जहां से वो शरीर के विभिन्न अंगों से आपके हृदय तक बेटा अशुद्ध रक्त को पहुंचाते हैं, और भैया उनके बारे में जानना भी जरूरी है। देखिए गाइज, लास्ट स्लाइड में मैंने आपको एक नोट लगाकर एक चीज लिखवाई थी कि जो Veins होते हैं, जो शिराएं होते हैं, ये क्या करती है, हमारे शरीर के अंगों से, शरीर के अंगों से जो अशुद्ध रक्त होता है, जो अशुद्ध रक्त होता है बेटा, इस अशुद्ध रक्त को हमारे हार्ट तक, हृदय तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। कौन बेटा? शिराएं। जिनमें से दो एग्जाम्पल तो मैंने आपको दे दिए। एक सबसे बड़ा शिरा जो शरीर के विभिन्न अंगों से लेकर के आता है। बेटा होता क्या है कि जैसे एक ये बड़ी टूप आ गई, ठीक है, ये सबसे बड़ा सिरा हो गया, फिर ये आगे जाके दो भागों में बटा हुआ होता है ऐसे, फिर ये आगे जाके और भागों में बट गया। तो जो मुख्य होता है ना बेटा, जो मुख्य सबसे बड़ा सिरा वो है वेना कावा, और आगे फिर ये विभिन्न अंगों से लेके आ रहे होते हैं। जैसे कि बेटा मैंने कहा कि भैया ये लंग्स से आ रहा है, है कि नहीं है? और भी बहुत सारी अंग, बहुत सारे ऑर्गन हैं, कोई किडनी से आ रहा है, कोई हाथ से आ रहा है, कोई सिर से आ रहा है, कोई खां से आ रहा है। तो बेटा उन सभी के बारे में जानेंगे। तो ऐसे जज मत करना कि भैया ये शरीर, शरीर के सभी अंगों से तो सबसे बड़ा शिरा वेना कावा लेके आ रहा है, और भी तो ऑर्गन है बेटा। तो ये छोटे छोटे जो ये शिराएं जा रहे हैं बेटा, इनके नाम बात करेंगे। यानी कि कौन, जैसे कि मैंने कहा कि सिर से ऐसा कौन सा शिरा है जो यह अशुद्ध रक्त को उठा कर लेके आ रहा है हृदय के पास, फिर आगे जाके तो इसमें मिल जाता है, लेकिन उठाता कौन है, उनका नाम जानेंगे बेटा। कहने का मतलब अगर मैं इनडायरेक्ट कहूं तो ऐसे कह सकता हूं कि हमारे शरीर के अंगों से जो अशुद्ध रक्त होता है उसको हृदय तक पहुंचाने का कार्य करते हैं शिरा। जिनमें से नंबर एक पर बात करें तो जैसे कि renal artery, sorry renal vein, renal शिराएं। अब ये रीनल शिराएं जो होती है बेटा, रीनल शिरा ये लिख सकता हूं, ये बेटा आपकी जो किडनी होती है, जो वृक्क होती है, इस वृक्क से अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक पहुंचाने का कार्य करती है। इतनी बात क्लियर है? ओके। और बात करते हैं जुगुलर, जुगुलर शिरा। ये जो जुगुलर शिरा होता है ये बेटा आपके सिर से, ये आपके सिर से अशुद्ध रक्त को आपके हृदय तक पहुंचाने का कार्य करता है। और बात करें सबक्लेवियन शिरा, जो सबक्लेवियन शिरा होता है बेटा यह आपकी बाजू तक, आपकी बाजू से अशुद्ध रक्त को उठाएगा और बेटा आपके हृदय तक लेके जाएगा। ब्रेकियल शिरा, ब्रेकियल शिरा, ये ब्रेकियल शिरा क्या करता है बेटा, ये ब्रेकियल शिरा आपकी आस्तीन से, आपके आस्तीन से, आपकी आस्तीन से, आपकी आस्तीन से बेटा अशुद्ध रक्त को उठाएगा और आपके हृदय तक ले जाने में सहायता करेगा। और बात करें हिपेटिक, जो हिपेटिक शिरा होता है बेटा वो यकृत से, आपके लीवर से इस अशुद्ध रक्त को उठाएगा और आपके हृदय तक ले जाने का कार्य करेगा। और बात करें गैस्ट्रिक शिरा, जो गैस्ट्रिक शिरा होता है बेटा वो आमाशय से, पेट से, आपके पेट से अशुद्ध रक्त को उठाएगा और बेटा आपके हृदय तक ले जाने का कार्य करेगा। और बात करें तो इलियक, इलियक जो होता है बेटा, और एक है, एक तो इलियक है और एक है बेटा फीमोरल, एक इलियक और एक है बेटा फीमोरल। ये जो दोनों शिराएं हैं बेटा, ये भैया आपकी टांग से अशुद्ध रक्त को लेके आएंगे आपके हृदय तक। तो ये कुछ शिराओं के नाम है बेटा। दो शिरा मैंने पहले आपको बता दिया, एक वेना कावा और एक पल्मोनरी Veins. ये इतने सारे शिराएं हैं, इनके नाम याद कर लेना, आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। अब बेटा मुझे तो नहीं लगता कि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे ज़्यादा और कुछ पूछा जाता होगा। जो चीज़ें थी आसान भाषा में समझाने की वो मैंने आपको समझाई है। अगर बेटा आपको लग रहा है कि भैया पल्मोनरी जो वेन है, फेफड़ों का जो सिरा है, उसके बारे में हमें समझ में नहीं आया, तो बेटा कल की वीडियो देख लेना। कल मैंने डायग्राम की सहायता से Blood Vessels के बारे में भी बताया था आपको बहुत अच्छे लेवल से। लगभग पंद्रह मिनट में तो मैं तो मैंने बेटा Blood Vessels की परिभाषा दी थी और उसके बाद में हृदय का रफली डायग्राम बनाया था और वह एक एक चीज़ के बारे में बताया था। तो भैया कल अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर जाके देखिए, मैं आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और लास्ट एंड फाइनल जैसे ये वीडियो खत्म होगी बेटा तो वहाँ पर पेज पे भी आ जाएगा, आपको स्क्रीन पे आ जाएगा, तो वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हो। अगर स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा। अब मैं मेरे बारे में बता देता हूँ, मेरा नाम रवि है, मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बायोलॉजी पढ़ाता हूँ। जो कंटेंट आपको पेड कोर्स में उपलब्ध नहीं होता उससे अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करता हूँ। आपको हमारे साथ जुड़ने के लिए एक रुपये देने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। गाइज मैंने बायोलॉजी के बहुत सारे चैप्टर करवा रखे हैं, बहुत सारे चैप्टर के एमसीक्यू क्वेश्चन करवा रखे हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर जरूर विजिट करें। हो सकता है थोड़ी आपको वीडियो ऐसी दिखे कि उसमें क्लियरिटी ना हो, लेकिन बेटा जो मेरा ज्ञान है उसमें क्लियरिटी बहुत ज़्यादा है। जो मैंने वीडियो बनाई है वो बहुत अच्छे से बिल्कुल आसान भाषा में बनाई है। तो क्लियरिटी पर ना ध्यान दे के बेटा मेरी खुद की क्लियरिटी पे ध्यान देना, आपको बहुत अच्छा मज़ा आ जाएगा। एक बार एक वीडियो देख लेना बेटा, एक वीडियो देख लोगे तो मैं गारंटी के साथ वादा करता हूँ जिंदगी भर हमारे यहाँ से बायोलॉजी पढ़ोगे, जब तक आपका काम चलेगा तब तक। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम।